नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Job Gyan Kendra पर। और आज हम बात करने जा रहे हैं Agniveer स्कीम के बारे में। तो क्या है agneepath scheme और कौन बनेंगे Agniveer, इस चीज़ की संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी घंटी को दबाएं और ऑल पर टिक करें, जिससे कि आपको Agniveer की पल पल की छोटी से छोटी खबर की अपडेट मिलती रहे कि गवर्नमेंट ने इसके ऊपर क्या एक्शन लिया है, क्या कहा है और क्या नहीं कहा। तो इसके लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज आप कोई भी न्यूज़ देख लो, कोई भी न्यूज़पेपर या कोई भी न्यूज़ चैनल देखोगे तो आपको दिखेगा कि छात्र Agnipath योजना का बहुत ज़्यादा विरोध कर रहे हैं। तो आखिर ऐसा क्या है Agnipath योजना में जो छात्र इसका इतना ज़्यादा विरोध कर रहे हैं? आइए जानते हैं Agnipath योजना का बारे में एक एक पॉइंट। दोस्तों, हाल ही में सरकार के द्वारा डेढ़ साल में दस लाख नौकरियों की घोषणा के साथ सेना में यानी कि army, एयरफोर्स और नेवी, इन सब के अंदर साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक के लोगों के लिए डिफेंस में भर्ती करने के लिए एक योजना लॉन्च की गई थी, जिसमें सरकार ने कहा कि इसी वर्ष छियालीस हज़ार सैनिकों की भर्ती की जाएगी। और जैसा कि ये सारे के सारे सैनिक Agnipath योजना से आएंगे तो इन सबको Agniveer कहा जाएगा। यहाँ डिफेंस में भर्ती के साथ एक बहुत ही बड़ा बदलाव इन लोगों ने किया है, वो यह है कि यहाँ पर और वो है बड़ा बदलाव यह है कि यहाँ पर मात्र आपको सेवा चार साल के लिए ही होगी, यानी कि जो भी सैनिक इस स्कीम के जरिए भर्ती होगा उसको चार साल के बाद रिटायर कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर भर्ती होने वाले जितने भी लोग होंगे वो केवल चार वर्ष के लिए ही भारतीय सेना का हिस्सा रह पाएंगे। और चार साल बाद जब यह व्यक्ति रिटायर होगा तो इसके लिए एक अलग से नियम कॉर्पस निधि का निर्माण किया गया है। उस कॉर्पस के तहत सरकार ने लगभग साढ़े ग्यारह लाख रुपए दिए जाएंगे जब आप रिटायर होंगे उस टाइम पे। रिटायरमेंट के लिए सरकार ने जो धन देने की बात कही है उसके तहत सरकार का कहना था कि हम आपकी सैलरी में से जो हिस्सा काटेंगे, जो कि आपकी सैलरी का लगभग तीस परसेंट के आसपास होगा, यानी कि अगर आपकी सैलरी एक लाख रुपए महीने है तो आपके तीस हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे। सरकार का कहना है कि उस तीस परसेंट कटे हुए सैलरी में वो उतना ही हिस्सा अपनी तरफ से मिलाएंगे। यानी कि सोचो अगर आपकी सैलरी एक लाख रुपए है और अगर आपके तीस हज़ार रुपये कटते हैं तो तीस हज़ार रुपये सरकार अपनी तरफ से मिलाएगी और आपके उस कॉर्प्स में आप जमा अकाउंट फंड में जमा होंगे आपके साठ हज़ार रुपये प्रति महीने। और आप जब रिटायर होंगे तो आपको इतना धन मिल जाएगा।
तो ये सारी बात आपकी agneepath योजना के अंदर कही गई है। अब इसमें एक बात और जोड़ी गई है कि यदि सेना में सर्विस के दौरान किसी व्यक्ति की जान को हानि हो जाती है तो उसे बीमा के रूप में एक करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी और यदि उसके शरीर में कोई बड़ी विकृति हो जाती है तो उसे बीमा राशि के रूप में चौवालीस लाख रुपए दिए जाएंगे। इसी के साथ में जो महत्वपूर्ण घोषणा की गई थी वो यह थी कि यह सेना में भर्ती होने वाले जितने भी लोग होंगे इन सब में किसी भी प्रकार का भेद नहीं किया जाएगा। ये जो स्कीम होगी ये आपकी all India all class scheme होने वाली है। उस all India all class scheme के तहत ये कहा गया कि राजपूत जैसे कि अलग अलग जात के हिसाब से अलग अलग इसमें रेजिमेंट वगैरह होते हैं, जैसे कि आपकी Jat regiment, Rajput rifles, Assam rifles, आपकी डोगरा रेजिमेंट, ये जो आपकी बटालियन या रेजिमेंट्स हैं, इस प्रकार का कोई भी विभेद नहीं होगा। ये थी ये थी आपकी प्रॉपर योजना, agneepath योजना। तो अभी आपने Agniveer योजना के बारे में जो भी सुना वो तो वो था जो गवर्नमेंट ने कॉन्फ्रेंस के ज़रिए पहले दिन कहा था। फिर युवाओं यानी कि यूथ के भारी विरोध के बाद गवर्नमेंट ने अगले दिन इस स्कीम के कुछ फ़ायदे गिनाए और इसमें कुछ बदलाव किए जो कि कुछ इस प्रकार से हैं। गवर्नमेंट का कहना था कि इस agneepath योजना में जिन जिन लोगों की भर्ती की जाएगी उनकी उम्र साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस वर्ष के बीच में होनी थी, यानी कि साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस वर्ष तक की उम्र का प्रावधान था। लेकिन उसके बाद भारत सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसके अंदर उसने भारत सरकार ने बताया कि बताया कि यहाँ पर ये जो उम्र का क्राइटेरिया है जिसे हम साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस वर्ष तक का मान रहे हैं, तो उसमें जैसा कि पिछले दो साल से सेना की कोई भर्ती नहीं हुई है, इस वजह से सरकार का मानना है कि युवाओं में इस चीज़ को लेकर एक काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी है। ऐसी स्थिति में जैसा कि दो साल से लोग वैकेंसी के इंतज़ार में थे, जैसा कि इंतज़ार करते करते बहुत से बच्चे ओवर एज हो गए थे, इस बात को सरकार ने अपने ध्यान में रखते हुए 21 साल तक की जो लिमिट थी उसको सरकार ने 21 से 23 साल तक कर दिया है। लेकिन यहाँ पर बड़ी बात यह है कि जो 23 साल तक का इन लोगों ने लिमिट करी है वो सिर्फ फर्स्ट ईयर वालों के लिए है, यानी कि जो बच्चे इस साल अप्लाई करेंगे ये सिर्फ उन बच्चों के लिए है। यानी कि अगर आप इस वर्ष अप्लाई करना चाहते हैं, तेईस वर्ष तक वर्ष तक के जो बालक हैं, बच्चे हैं या प्रतिभागी हैं, उन्हें अप्लाई करने का मौका दिया जाएगा। यहाँ पर ये जो बदलाव हुआ है वो आपका यहाँ पर एज रिलैक्सेशन का बदलाव हुआ है। ऐसा गवर्नमेंट ने इसलिए किया क्योंकि सरकार का मानना था कि जो भी इस योजना का विरोध कर रहे थे उनमें ज़्यादातर वो छात्र थे जो पिछले दो साल से वैकेंसी का इंतज़ार इंतज़ार करते करते वो बच्चे ओवरेज हो गए।
इसके बाद गवर्नमेंट ने एक बात और कही, वो यह थी कि यदि आप ये मानते हैं कि चार साल की ही नौकरी है तो ये बहुत ही ज़्यादा गलत है, क्योंकि चार साल में से 25 परसेंट ऐसे भी अग्निवीर होंगे परमानेंट सेना के अंदर कमीशन कर लिया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि सेना में जो बाद में बचे हुए सैनिक होंगे पूरी तरह से शक्ति संपन्न और बहुत ही ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस वाले होंगे। यह भी कहा कि 75 परसेंट अग्निवीर जो कि इस योजना से चार साल के बाद बाहर होंगे या रिटायर होंगे, उन्हें जो अग्निवीर कोष बनाया गया है उस कोष के माध्यम से लगभग पौने बारह लाख रुपए दिए जाएंगे। तो यह इतना ही नहीं, तो अग्निवीर चार साल के बाद में रिटायर होकर घर पर आएगा, उसके लिए सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस और देश की विभिन्न राज्यों की पुलिस के अंदर स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब ये है कि पुलिस में और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के अंदर अग्निवीरों के लिए अलग से कोटा रिजर्व किया जाएगा। फिर ये समझ लीजिए कि उनके लिए अलग से इन सब में प्रेफरेंसेस दिए जाएंगे, यानी कि उनको महत्व दिया जाएगा सबसे पहले। साथ ही साथ गवर्नमेंट ने ये भी कहा कि जो छात्र चार साल के बाद रिटायर होकर आएंगे उनके लिए गवर्नमेंट विभिन्न कॉरपोरेट्स में यानी प्राइवेट कंपनीज में, काफ़ी सारे कॉरपोरेट्स में उन अग्निवीरों के लिए काफ़ी प्रकार की टेक्निकल सहायता या सुविधाएं देने का प्रयास करेगी। तो ये थी आपकी अग्निवीर को लेकर संपूर्ण जानकारी। यदि आपको इस मैटर में कोई भी डाउट है तो आप अपना सवाल कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, आपके हर सवाल का रिप्लाई दिया जाएगा।
तो ये थी आपकी बड़ी और बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट। ऐसी ही और बहुत सी इम्पोर्टेंट अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी नए टॉपिक और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम और आपका दिन शुभ हो।